नमस्कार दोस्तों, आज हम रेखाएँ और कोणों यानी Lines and Angles पर कुछ चर्चा करेंगे। यह गणित का एक बहुत ही दिलचस्प विषय है। आप अपने दैनिक जीवन में भी अनेक स्थितियों में रेखाओं और कोणों का उपयोग करते हैं। जैसे विज्ञान में आप प्रकाश के गुणों का किरण आरेख खींचकर अध्ययन करते हैं। एक आर्किटेक्ट जब एक बहुतलीय भवन के लिए एक रेखाचित्र खींचता है तो उसे विभिन्न कोणों पर प्रतिच्छेदी और समांतर रेखाएँ खींचनी पड़ती हैं। समतल पृष्ठों का प्रयोग करके एक ही प्रकार के मॉडल बनाते हैं अगर आप, तब आपको कोणों के बारे में विस्तृत जानकारी की आवश्यकता होती है। क्या आप सोच सकते हैं कि यह सब कार्य रेखाओं और कोणों के ज्ञान के बिना कैसे संभव होंगे? इसलिए आज हम रेखाओं और कोणों के कई गुण सीखेंगे और इन गुणों का अन्य उपयोगी गुणों को निगमित करने के लिए प्रयोग करेंगे।
इसमें हम पहले कुछ परिभाषाएँ सीखेंगे, कोण क्या होता है वह जानेंगे, उसके प्रकारों के बारे में सीखेंगे, उनके कुछ युग्म जानेंगे, प्रतिच्छेदी और अप्रतिच्छेदी रेखाएँ क्या होती हैं वह सीखेंगे और कोणों के रैखिक युग्म पर कुछ चर्चा करेंगे।
अब हम कुछ ज़रूरी परिभाषाएँ सीखेंगे। पहली है रेखा। एक रेखा दोनों दिशाओं में असीम रूप से फैल सकती है। रेखा को व्यक्त करने के लिए हम इस पर कोई भी दो बिंदु लेते हैं, जैसे यहाँ कह लीजिए ए और बी, और इस प्रतीक का प्रयोग करके व्यक्त करते हैं। दूसरा है रेखा खंड। एक रेखा का वह भाग जिसके दो अंत बिंदु हों, जैसे यहाँ मान लीजिए ए और बी, उसको रेखाखंड कहते हैं। अब इस रेखाखंड को व्यक्त करने के लिए इस प्रतीक का उपयोग होता है। तीसरी है किरण। किरण भी रेखा का ही भाग है, पर इसका एक ही अंत बिंदु होता है। दूसरी दिशा में यह असीम रूप से फैल सकती है। मान लीजिए इस अंत बिंदु को मैं ए कह रही हूँ। अब किरण को व्यक्त करने के लिए इस पर कोई भी एक और बिंदु लेते हैं, मान लीजिए यहाँ बी, और इस प्रतीक का प्रयोग करते हैं। यहाँ ध्यान दीजिए कि यदि मैं किरण में अंत बिंदु को बी कहती और एक अतिरिक्त बिंदु को ए लेती, तब इस किरण का जो प्रतीक होगा उसे इस तरह लिखा जाएगा, यानी जो तीर होगा वह उस दिशा में होगा जिस दिशा में यह असीम रूप से फैल सकती है।
संरेख और असंरेख बिंदु। यदि तीन या उससे अधिक बिंदु एक ही रेखा पर स्थित हों, जैसे यहाँ, तब उन्हें संरेख बिंदु कहते हैं। अन्यथा वह असंरेख बिंदु कहलाते हैं। अब हम सीखेंगे कि कोण किसे कहते हैं। जब दो किरणें एक ही अंत बिंदु से प्रारंभ हों, जैसे इस आकृति में, तब एक कोण बनता है। कोण को बनाने वाली दोनों किरणें कोण की भुजाएँ कहलाती हैं और वह उभयनिष्ठ बिंदु कोण का शीर्ष। मान लीजिए इस अंत बिंदु को यहाँ मैं O कह रही हूँ। अब कोण को व्यक्त करने के लिए दोनों किरणों पर एक एक बिंदु ली जाती है, जैसे यहाँ A और दूसरी किरण पर B। अब इस कोण को कोण AOB कहा जाता है और इसका प्रतीक यह होता है।
कोण भी अपने माप पर आधारित विभिन्न प्रकार के होते हैं, जैसे शून्य डिग्री से अधिक पर 90 डिग्री से कम माप होने पर कोण न्यून कोण कहलाया जाता है और ठीक 90 डिग्री माप होने पर समकोण, 90 डिग्री से अधिक पर 180 डिग्री से कम पर अधिक कोण, ठीक 180 डिग्री होने पर ऋजु कोण और 180 डिग्री से अधिक पर 360 डिग्री से कम माप होने पर प्रतिवर्ती कोण। अब हम कोणों के युग्मों के बारे में जानेंगे। पहला है आसन्न कोणों का युग्म। जब दो कोणों का एक उभयुक्त शीर्ष हो, जैसे यहाँ B, एक उभयुक्त भुजा हो, जैसे यहाँ BD, और वो भुजाएँ जो उभयुक्त नहीं हैं, इस भुजा के विपरीत ओर स्थित हों, जैसे यहाँ BA और BC, तब इस युग्म को आसन्न कोण कहा जाता है। और दूसरा है शीर्षाभिमुख कोण। जब दो रेखाएँ एक परस्पर बिंदु पर प्रतिच्छेद करें, जैसे यहाँ O, तब शीर्षाभिमुख कोणों का युग्म बनता है। यहाँ पर इस आकृति में दो ऐसे युग्म हैं। पहला है AOC और BOD और दूसरा है AOD और BOC। आसन्न और शीर्षाभिमुख कोण के युग्म के अतिरिक्त और भी युग्म हैं, जैसे पूरक कोणों का युग्म। जब दो कोणों के माप का योग एक समकोण के बराबर यानी ठीक 90 डिग्री हो, तब यह पूरक कोण कहलाते हैं। और जब दो कोणों के माप का योग एक ऋजु कोण के बराबर यानी ठीक 180 डिग्री हो, तब यह संपूरक कोण कहलाते हैं।
अब हम दो भिन्न रेखाओं के आपस में संबंध के बारे में जानेंगे। यह दो प्रकार का हो सकता है। यदि वह रेखाएँ एक उभयनिष्ठ बिंदु पर प्रतिच्छेद करें, तब प्रतिच्छेदी रेखाएँ कहलाई जाती हैं, और यदि ऐसा ना हो, तब अप्रतिच्छेदी या समांतर रेखाएँ। यह ध्यान दें कि समांतर रेखाओं के विभिन्न बिंदुओं पर उभयनिष्ठ लंबों की लंबाई समान रहेगी। जैसे यहाँ ये लंबाई और ये लंबाई समान है और इस लंबाई को इन दो समांतर रेखाओं के बीच की दूरी कहा जाता है।
अब हम कोणों के रैखिक युग्म के बारे में सीखेंगे। यदि दो आसन्न कोणों में अउभयनिष्ठ भुजाएँ एक रेखा बनाएँ, तब वह रैखिक कोणों का युग्म बनाते हैं। जैसे इस आकृति में कोण BOC और कोण AOC की जो अउभयनिष्ठ भुजाएँ हैं OB और OA, वह एक रेखा AOB बना रहे हैं। साथ ही आप ये भी देख सकते हैं कि रैखिक युग्म बनाने वाले कोणों का जो माप होता है, उनका योग ठीक 180 डिग्री होता है। तो यह एक संपूरक कोणों का युग्म भी है। कोणों के रैखिक युग्म की चर्चा पर आधारित हम उनसे संबंधित यह दो अभिगृहीत समझ सकते हैं। पहला, यदि एक किरण एक रेखा पर खड़ी हो तो इस प्रकार बने दोनों आसन्न कोणों का योग 180 डिग्री होता है। जैसे हमने अभी देखा कि कोणों का रैखिक युग्म एक संपूरक कोणों का युग्म भी होता है। और दूसरा, यदि दो आसन्न कोणों का योग 180 डिग्री है तो उनकी अउभयनिष्ठ भुजाएँ एक रेखा बनाती हैं। इन दोनों अभिगृहीतों को साथ में मिलाकर रैखिक युग्म अभिगृहीत कहा जाता है। अब हम शीर्षाभिमुख कोणों से संबंधित एक प्रमेय सीखेंगे। इसके अनुसार यदि दो रेखाएँ परस्पर प्रतिच्छेद करती हैं तो शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं। जैसे इस आकृति में रेखा AB और रेखा CD उभयनिष्ठ बिंदु O पर परस्पर प्रतिच्छेद कर रही हैं। इधर शीर्षाभिमुख कोणों के दो युग्म हैं, AOC और BOD और दूसरा AOD और BOC। साथ ही हम यह भी देख सकते हैं कि कोण AOC और कोण AOD एक रैखिक युग्म बना रहे हैं, जिसके अभिगृहीत के अनुसार इनके माप का योग 180 डिग्री है। इसी तरह कोण AOD और कोण BOD भी एक रैखिक युग्म बना रहे हैं, इसलिए इनके माप का योग भी 180 डिग्री है। इन दोनों योग के 180 डिग्री होने के कारण हम यह लिख सकते हैं।
साथ ही इधर कोण ए ओ डी का माप दोनों ओर है, जिसके कारण हम निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि कोण ए ओ सी का माप कोण बी ओ डी के माप के बराबर है। और क्योंकि यह दोनों शीर्षाभिमुख कोण हैं, हमने प्रमेय का प्रमाण दे दिया। इसी तरह कोण बी ओ सी और कोण ए ओ डी जो एक और शीर्षाभिमुख कोणों का युग्म है, उनका माप भी हम बराबर कह सकते हैं। दोस्तों, यह हमारा एक नया सेक्शन है। इसमें हम आपकी शब्दावली में कुछ नए शब्द जोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। आज का पहला शब्द है ड्रीम, अर्थात सपना, जिसका अंग्रेजी में मतलब है a series of thoughts, images and sensations occurring in a person's mind during sleep, यानी सोते समय आपके दिमाग में आने वाले चित्र या विचार। और दूसरा शब्द है डेस्टिनी, अर्थात भाग्य, the events that will necessarily happen to a particular person or thing in the future, यानी आपके भविष्य में होने वाली घटनाएं। सारांश, आज हमने क्या-क्या सीखा? पहले हमने कुछ ज़रूरी परिभाषाएं सीखी, जैसे रेखा, रेखाखंड, किरण, सरेख और असरेख बिंदु और कोण। उसके बाद हमने कोण के प्रकार देखे। पहला था न्यून कोण, जिसका माप शून्य डिग्री और नब्बे डिग्री के बीच हो। दूसरा समकोण, जिसका माप ठीक नब्बे डिग्री हो। तीसरा अधिक कोण, जिसका माप नब्बे डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री के बीच हो। चौथा ऋजु कोण, जिसका माप ठीक एक सौ अस्सी डिग्री हो। और पांचवा था प्रतिवर्ती कोण, जिसका माप एक सौ अस्सी और तीन सौ साठ डिग्री के बीच हो। इसके बाद हमने कोणों के कुछ युग्मों के बारे में पढ़ा। पहला आसन्न कोण, फिर शीर्षाभिमुख कोण, पूरक और संपूरक कोण। फिर हमने प्रतिच्छेदी और अप्रतिच्छेदी रेखाओं पर कुछ चर्चा की, कोणों का रैखिक युग्म और उसका अभिगृहित समझा, और फिर शीर्षाभिमुख कोणों का प्रमेय और उसका प्रमाण देखा। आशा करती हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई और इससे आपकी कुछ मदद हुई। इस कोरोना के समय सुरक्षित रहें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।